अस्तित्व में भौतिक स्तर पर जो चीज आपके सबसे करीब है वो है आपका शरीर और ये शरीर इस धर्ती का बस एक छोटा सा टुकड़ा है आप इसी पृत्वी की एक उपज हैं अभी आप एक ऐसी उपज हैं जो चारों और उच्छल कूद रही है कुछ समय बाद आप मिट्टी का छोटा सा धेर बन जाएंगे आप अपने बारे में बहुत सी कालपिनिक चीजों पर विश्वास कर सकते हैं लेकिन वो सच्चाई नहीं ये बुन्यादी बात कि हम जिस धर्ती पर बैठे हैं उसी का बस एक छोटा सा हिस्सा हैं हम भूल जाते हैं अक्सर तब तक जब तक कि हमें दफनाया नहीं जाता अगर आप समझदारी से जीना चाहते हैं तो आपको उस जमीन के संपर्क में रहना चाहिए जिस पर आप रहते हैं आज क्यूंकि हमने कुछ तरीकों से ये संपर्क खो दिया है इसलिए जीवन अस्थ्वियस्थ हो गया है अस्थ्वियस्थ होने की वज़े से बीमारी, कमजोरी और आखिरकार पूरे सिस्टम में ही अस्थिरता आ सकती है माती कहे कुमार को तू क्या रूंदे मोही एक दिन ऐसा होएगा मैं रूंदूंगी तो ही आए है सोजाएके राजा रंक फकीर माती कहे कुमार को तू क्या रूंदे मोही एक दिन ऐसा होएगा मैं रूंदूंगी तो ही मैं आपको अपना एक अनुभव जरूर बताना चाहूंगा हमारे भारत की योग केंदर में एक योग अस्पताल था हम इसे योग एक अस्पताल कहते थे हम नहीं चाहते थे कि ये अस्पताल ज्यादा बढ़े क्यूंकि हम फुल टाइम अस्पताल नहीं बनना चाहते हैं हम एक आध्यात में केंदर हैं इसलिए हम अस्पताल को कम महत्व दे रहे हैं एक बार जब मैं यहां आया मैंने कुछ अमेरिकी डॉक्टरों से बात की उनको इस अस्पताल में रुची थी और वो भारत आये वो यहां आकर तीन दिन रुके और तीन दिन के बाद एक स्वयम से वक्ट ने मुझे बताया कि सारे अमेरिकी डॉक्टर नाराज हैं और वो वापस जाना चाहते हैं मैंने पूछा क्या हुआ उन्होंने बताया बहतर है आप उनसे खुद ही मिलने क्यूंकि वो काफी नाराज है मैंने कहा ठीक है और मैं उनसे मिलने गया उनसे मिलकर मैंने पूछा कि परिशानी क्या है वो बोले आपने कहा था यहां अस्पताल है अस्पताल कहा है यहां तो कोई अस्पताल नहीं मैंने कहा फिलहाल अस्पताल में करीब 60 मरीज है तो वो कहा है अस्पताल के बारे में उनकी सोच ये है कि वहां बेट जरूर होने चाहिए मरीजों का अच्छे से ध्यान रखा जाना चाहिए और हर किसी को अगर आप उनकी इतने अच्छे से देखबाल करेंगे तो वो स्वस्थी क्यों होना चाहिए वो बोले मरीज कहा है मैंने कहा वो सभी बगीचे में हैं मैंने उन्हें काम दिया है हम उन्हें उपचार, ठेरपी और दवाएं तो देते ही हैं लेकिन बाकी समय मैं उन्हें काम देता हूँ जो कुछ भी वो कर सकते हैं उन्हें जरूर करना चाहिए सबसे बढ़कर उन्हें नंगे पैर और नंगे हाथों के साथ जमीन पर काम करना चाहिए यानि बस धरती के संपर्क में रहना चाहिए क्यूंकि आप बस इस धरती की एक बूंध है आप ये भूल रहे हैं आप जिसे अपना शरीर कहते हैं वो बस धरती का एक टुकड़ा है है ना अगर स्त्रोच से ही आपका कनेक्शन टूट जाए तो क्या आप अस्त्वयस्त नहीं हो जाएंगे फिटनेस और खुशाली का मतलब ट्रेडमिल पर दोड़ना और भारी भरकम मास पेशियां बनाना नहीं है नहीं सिस्टम में तत्वों की समगरता को मजबूत बनाना बहुत ज़रूरी है तो क्या ऐसा करने का कोई तरीका है? हाँ, कुछ खास तरीकों से हम ऐसा कर सकते हैं एक सरल तरीका है प्रित्वी, पानी और पौधों के साथ काम करना और घर से बाहर रहना सिर्फ इतना करने से कुछ फर्क पढ़ने लगेगा तो मूल रूप से अगर शरीर को पोशन देने वाला भोजन मिलना निश्चित है सांस लेने के लिए साफ हवा है और आप धरती के संपर्क में हैं तो ये अच्छी सेहत पानी की पूरी प्रक्रिया हो सकती है अगर आप धरती से संपर्क नहीं बना सकते हैं और अगर आप धनवान और फैशनेबल हैं तो आप मढबात ले सकते हैं वो भी एक तरीका है तो आज आप छुट्टी लेते हैं स्पा जाकर मढबात लेते हैं एक बहुत ही महंगे वादावरण में लेकिन अगर आप हर रोज कम से कम कुछ मिनिट के लिए अपना हाथ प्रिथवी के संपर्क में रखें तो आप देखेंगे कि आपका शरीर ज्यादा बहतर स्थिती में होगा क्योंकि जब भी शरीर प्रिथवी के संपर्क में होता है तब यह खुद को फिर से व्यवस्थित करता है आप जितना ज्यादा इसके संपर्क में रहें उतना ही अच्छा है आप सभी अपके सान तो नहीं बन सकते और हो सकता है आप बारवी मंजल पर रहते हों तो आप माली भी नहीं बन सकते लेकिन कम से कम प्रिथवी के साथ थोड़ा संपर्क ज़रूरी है आपकी हथेलियां और तलवे इसके प्रती बहुत ज़्यादा संबेदन शील होते हैं अगर आपके पैर और हथेलियां धर्ती के संपर्क में आएं तो उससे फर्क पड़ेगा या कम से कम आप वैसे में इसकी सला तो नहीं देता लेकिन अगर आप तो पहर में आराम करना चाहते हैं तो आप एक पेड के नीचे कीजिए इससे आपकी रीड की हड़ी धर्ती के संपर्क में आएगी और कई चीजों में सुधार होने लगेगा या फिर आप किसी पानी की प्राकरतिक जगा पर जा सकते हैं जो धर्ती पर हो जैसे नदी, तालाब, समुद्र में जाने से हमारे सिस्टम को बहुत लाब पहुंचेगा आप ग्राउंडिंग जानते हैं बिजली की ग्राउंडिंग जो हम लोग करते हैं क्या यहाँ भी उसे ग्राउंडिंग ही कहते हैं आप उसे क्या कहते हैं? अर्थिंग. उसे अर्थिंग या ग्राउंडिंग कहा जाता है. वास्तम में उसे अर्थिंग कहा जाता है. तो जब आप जमीन में बिजली का कनेक्शन लगाते हैं, तो इसे गीला रखा जाता है. क्यूंकि अगर गीला होगा, तो संचालन बहतर होग तो इसी तरह भारत के मंदिरों में लोग पूरी तरह से शरीर को गीला करके, लेट कर प्रणाम क्यूं करते हैं? क्यूंकि वहां पर संपर्ख केवल धर्ती से ही नहीं, बलकि खास तरह की उर्जावान धर्ती से होता है तो आप चाहते हैं कि आपका पूरा शरीर इसके संपर्ख में आए, इसलिए पुरुष नंगे बदन जाते हैं या कम से कम वो शरीर के उपरी हिस्से में कपड़े नहीं पहनते हैं, महिलाएं गीले कपड़ों में जाती हैं, ताकि संपर्ख हो सके प्रक्रती के साथ ये संपर्ख, चाहे वो संपर्ख धर्ती के साथ हो, या वायू के साथ, या जल के साथ, ये बहुत जरूरी है अगर ये संपर्ख नहीं है, तो शरीर धीरे धीरे अपनी समगरता और स्थिरता को खो देगा ये अपनी बहुत सी शमताएं खो देगा, जो इसमें मौजूद हैं, ये फिर भी जिन्दा रह सकता है, ऐसा नहीं है कि कल मर जाएगा, लेकिन वो अपनी कई शमताओं को खो देगा, जिसके साथ ये आया है, कई संभावनाएं, वो सभी संभावनाएं जो मानव सिस्टम में ह खो जाती हैं, क्यूंकि आपने प्राकृतिक तत्वों के साथ संपर्क खो दिया है, खास करके जब आप डिनर या लंच करने जाते हैं, तो पहले कम से कम आदे घंटे के लिए बिना चपल के चले हैं, इस ग्रेनाइट पर नहीं, या तो घास में, या फिर बाहर मिट्टी म आप देखेंगे कि शरीर के धर्ती से संपर्क में होने के बाद, जब आप खाना खाते हैं, तो शरीर उसको बहुत अलग तरीके से लेता है, पाचन क्रिया तो वैसे भी होगी ही, लेकिन आप अपने सिस्टम में कितना जोड़ पाते हैं, ये इस पर निर्भर करता है कि बिना जूते या चपल के चलें, और शरीर प्रित्वी के संपर्क में रहें, तो आप देखेंगे, आपके तत्वों के व्यवार में समगरता अभी से थोड़ी ज्यादा हो जाएगी. नंगे पैर चलना और खेलना वाकई लोगप्रिय हो रहे हैं, योग विज्ञान ने हमेशा इसकी सलाह दी है, और अब विज्ञान भी यही बोल रहा है. विशेश रूप से बच्चों के लिए ये ना सिर्फ उन्हें बहतर संतुलन देता है, बल्कि ये उनकी दिमागी क्षमताओं को विक्सित करने में भी मदद करता है. पैरों की नसें समवेदन शील होती हैं, जब पैर जमीन के संपर्क में आते हैं, तो बच्चों में पर्यावरण की बहतर समझ विक्सित होती है, और साथ ही वे अपने शरीर के प्रती ज्यादा जागरुक बनते हैं. पैदल चलने को ज्यादा स्फूर्ती, ज्यादा मजबूत टांग की मानस्पेशियों और चोट पहुँचने की कम संभावना से भी जोड़ा गया है. प्रित्वी के संपर्क में होने के कई और भी पहलो हैं. आश्रम में मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ, आप चाहें जो भी काम करते हूँ, कम से कम दिन में एक घंटा अपनी उंगलियां जरूर धर्ती में डालें. आप कहीं किसी बगीचे में जाकर कुछ कीजिए, आपके हाथों पर मिट्टी लगनी चाहिए, ये आप में प्राकृतिक रूप से एक शारीरिक स्मृती का निर्मान करेगा, एक शारीरिक स्मृती की आप नश्वर हैं. हर दिन अगर आप धर्ती में अपने हाथ डालते हैं फिलहाल, जो यादाश्ट आपके शरीर में हैं, वो आपके मन की यादाश्ट से कहीं ज्यादा आप पर हावी हैं. अगर आप प्रित्वी के संपर्क में हैं, तो ये शारीरिक रूप से कोशिकाओं के स्तर पर, तत्वों के स्तर पर आपको लगातार याद दिलाता रहेगा सिर्फ इसलिए, क्यूंकि आप जानते हैं कि ये एक दिन खत्म हो जाएगा, है न? मान लीजे अगर आपका शरीर अमर होता, तो कौन बैठ कर ध्यान करता? अगर ये खुद अमर होता, तो कौन इसके परे कुछ जानने की कोशिश करता? क्यूंकि चाहे आप सचेत रूप से जागरुक ना हो, तब भी कहीं गहराई में आप जानते हैं कि आपकी एकस्पायरी डेट है, आप इसे थोड़ा खीचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप जानते हैं, आपकी एकस्पायरी डेट है, इसलिए जानने की गहरी अच्छा है तो आपकी नश्वर्ता ही आध्यात्मिक प्रक्रिया का आधार है अगर आपको याद दिलाया जाए कि आप नश्वर हैं तो प्राकृतिक रूप से ही आप जानना चाहेंगे भारत में विभिन परंपराएं प्रथाएं हैं कि अनुभव के आधार पर प्रित्वी से कैसे जुड़ा जाए कई सारी परंपराएं बस जमीन पर पालती लगा कर बैठना शरीर को किसी तरह से याद दिलाता है ये शरीर को याद दिलाता है कि वो भी बस यही है जैसे ही शरीर धर्ती के संपर्क में आता है वो जान जाता है कि वो यही है आप में से वो लोग जिनका शरीर बहुत ज्यादा अस्थिर है यानि आप बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं और बार-बार ऐसा होता है अगर आप बस अपने पलंग को छोड़कर जमीन पर सोने लगें तो आप देखेंगे कि इसे बहुत फर्क पड़ेगा बस इतना ही करना है अभी आप शायद 18 इंच दूर हैं बस 18 इंच पास आ जाई आप देखेंगे कि इसे बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा सिस्टम फिर से व्यवस्तित हो जाएगा मैं कहूंगा कि आपकी 80 प्रतिशत सेहत इस बात पर निर्भर करती है कि आप धर्ती के साथ कितने तालमेल में हैं 80 प्रतिशत आपकी पुरानी बीमारियों का 80 प्रतिशत हिस्सा गायब हो सकता है सिर्फ इसलिए कि आप उस प्रित्वी के साथ थोड़ा सा तालमेल बिठाते हैं जिस पर आप अभी चल रहे हैं या बैठे हैं आप एक आसान अभ्यास जो आप सभी शुरू कर सकते हैं वो है भूत शुद्धी अगर आपके पास इसे करने के लिए समय और ज़रूरी फोकस हो तो भूत शुद्धी का मतलब है भूत मतलब पंच भूत या पांच तत्व शुद्धी मतलब उनकी सफाई करना चाहे वो आपका भोतेक शरीर हो या शृष्टी का बड़ा शरीर ये दोनों मुख्य रूप से पांच तत्व पृत्वी, जल, अगनी, वायू और आकाश से बने हैं जिसे अब मैं कहते हैं वो बस इन्ही पांच तत्व की शरारत है अगर आप जानते हैं कि इन पांच तत्वों को ठीक से कैसे व्यवस्थित करें अगर आप जानते हैं कि इन पांच तत्वों को अपने भीतर कैसे रखें तो फिर जीवन में कुछ और करने की जरूरत नहीं है सेहत, खुशाली, बोध, ग्यान, सब कुछ, आत्म ग्यान भी यदि आप बस ये जान जाएं कि इन पांच तत्वों को ठीक से कैसे रखा जाए तो बाकी सब खुद ही संभल जाएगा ये तत्वों का खेल एक दम अलग तरह से होता है जब ये प्रिथ्वी के संपर्क में होता है हर बार मैं ये सुनता हूँ विशेश रूप से जब मैं अमेरिका में होता हूँ मैं आप तक इससे स्वीकार नहीं पाया हूँ कि लोग धर्ती को धूल या गंदगी कहते है हो सकता हो कि ये प्रिथ्वी के लिए एक दूसरा शब्द हो लेकिन हमारे दिमाग में धूल या गंदगी का मतलब आपके लिए धूल का क्या मतलब है कच्रा है न, धूल कच्रा ही है, है कि न, अमेरिका में भी धूल को कच्रा ही कहते हैं, न, क्या कहते हैं, ऐसी चीज जिसे आप नहीं चाहते हैं, मतलब कच्रा, जो आप नहीं चाहते हैं, वो कच्रा ही तो है, लेकिन यहां हम पृत्वी को ताइमन, धर्ती मा कहते हैं ऐसा क्यूं है कि हमारे अंदर उन सभी चीजों के प्रती आदर का भाव नहीं है जो हमारे जीवन को बनाने में और चलाने में हर पल योगदान देती है आप बस उनसे अलग तरह का बरताव कीजिए अचानक से वो आपके अंदर अलग बरताव करने लगेंगी अगर आप तीन दिनों तक पानी ना पियें तो फिर भगवान भी आ जाएं तो आप उनसे पानी ही मांगेंगे अगर हम आपका नाक तीन मिनिट तक बंद कर दें तो फिर आपको भगवान नहीं चाहिए आपको हवा चाहिए सांस के लिए वो भी ताजी है न? एक सरल काम सभी कर सकते हैं कि वो हवा जिसमें वो सांस लेते हैं वो पानी जो वो पीते हैं, वो खाना जो वो खाते हैं, वो पृत्वी जिस पर वो चलते हैं और जो आकाश हमें थामे हुए है दिन में पांच बार अगर आप बहुत ज्यादा व्यस्त हैं तो कम से कम दिन में तीन बार सचेत होकर इनके लिए श्रद्धा का भाव लाएं ये बहुत ही आम बात है कि आपको बताय जाता है मात्र प्रेम, पित्र प्रेम ये वो, पर प्रित्वी प्रेम उस ग्रह के लिए जिस पर आप चलते हैं क्यूंकि ये आप से अलग नहीं है मात्र प्रेम झाल झाल